हलो एवरीवन, कैसे हो, उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे मैं हूँ पाविक पटेल, लेक्के आ गया हूँ आपके लिए और एक मज़ेदार अन्बोक्सिंग जी हाँ, मेरे पास है ये लाहरा का दिनर सेल, जो की बोरोसिल के ओर से आता है और बोरोसिल बहुती जाने मानी कंपनी है, उसके प्रडक्त बहुती अच्छी और प्रीमियम आते हैं तो उसकी मैं अन्बोक्सिंग करूँगा, और साथ में गीवे भी करूँगा वारी के ओर दियमियम पाटिशन कैसे कर सकते हो, तक आस्य मैं आपको बताऊंगा तो ख़ठाक से अन्बोक्सिंग करते हैं, और इसकी प्राइज, क्या है उसकी डिजाइन, है उसकी सभी क्वालिटी सब कुछ में बनाऊंगा इस वीडियो में इसलिए ये वीडियो आप अन्टक जरूर देखना अगर वीडियो पसंदा है तो लाइक जरूर करना ये मेने एमेजन से खड़िदा है जो मुझे उसकी प्राइस पड़ी है ट्रिपल नाइन और मेरो को डस्त का डिस्काउंट मिला है तो यानि कि ये मेरो को हचार रुपे के अंदर पढ़ गया है एक हचार रुपे के अंदर बोरोसिल का प्रडुक्त काफी अच्छी आ ओप्स इसमें डै दिया है आप जाके वहां से चैक आउट कर सकते हैं और खरीद भी सकते हैं ये दो वेरियन में अथा है एक है 19 पिसका और दुसर्या थर्टी पाई पिसका उनिस पिसका हमको परेगा ट्रिपल लाइन में और 35 पिसका हमको परेगा 1650 में आप चाहे आपकी तो यह पहले निकला एक बड़ा सा माउल है जो की शिक्स पीस है वो मैं आपको खोल के दिखाऊंगा आप देख सकते हो एक बार बटा दू कि यह पुरे का पुरा ग्लास का बना हुआ है और उसकी डिजाइन काफी बढ़िया है और उसके तलर भी काफी पंची है आप देख सकते हो उसको हम करते हैं साइट पे और निकालते हैं यह है शिक्स पीस फुल प्लेट वो भी हम बहार निकालें जए पैकिंग काफी बढ़िया है यह आप देख सकते हो प्लेट वो भी काफी बढ़िया है सेम कॉलिटी है और एक बार बता दो यह काफी हलका है काफी दिनर सेट में ने देखे कि जो वजर में काहीं भारी होते है लेकिन यह काफी हलके है बहुती लाइट वीट बनाया गया है यह भी हमको छे पिस मिल रहा है और निक्या निकलता है और एक मिनी बाउल है जो अगले जो बाउल्ट है उससे थोड़ी छोटी साइज है यह हमको तीन और यह और एक तीन मिल रहा है हमको तो हम उसके घ्चल लेखेंगे ऑसके भी यह भी सेम प्रख्ट है सेम कॉलिटी एं यह थरम तो यह भी बढ़िया है कि यह ब फीलाइक है और साह्थ में हमको यह भी छे वीच्श्क आप यह उतीन ईती और हमको अनको मिल रहा है यह मल्टी पर्पस बाउल और उसमें हम सब्जी और रैस या डाल भी लग सकते हैं और क्योंकि परोशने के लिए यह अच्छी क्वालिटी का है तो उसकी क्वालिटी की बाट की जाए तो बोरोसी क्लेम करती है कि यह 100% मौन एस फ्री उसको बनाने के लिए किसी भी जानवर की हड्यों का पाउडर यूस होता है लेकिन बोरोसी यहां यूस नहीं किया इसलिए वेजिदेरियन के लिए यह बेस्ट आप्शन है और एक बात बटा दू कि माइक्रोवेव सेफ है यानि इसमें से किसी भी पीस को आप माइक्रोवेव के साथ यूस कर सकते कोई डिक्त नही यह 100% सेफ है कि यह स्कैच फ्रूप है चाकू या स्पून या चम्मत के स्कैच इस पर नहीं आएंगे अब देख सकते हैं मैंने यहां चाकू से में यह तर रहा हूं यहां पर किसी भी परकार के स्कैच इस नहीं आएं मैंने बहुत सभी पर ट्राइब किया यह बावल पर करता हूं देखो यह मेरे चाकू यानि कि यह स्कैच फ्रूप है 100% उससे स्कैच इस नहीं आएंगे और इसका ग्लास भी थुरा सा मजबूट है यानि कि यह आसाने से तुटेगा नहीं लोग जाड़ा ओईली और मसाले दार पसंद करते हैं खाने में तो कही बार क्या हो टाएं कि कही डिनर सेट में मसाले के और ऑईल के डाग इस पर रह जाते हैं और यह आसाने से वास नहीं होते लेकिन यह डिक्कर उस पे नहीं आएंगे कि अपनी ने ऐस पूरी कहानी एक हचा रुपे के अंडर बरोसिल के प्रोड़क्त काफी अच्छा है काफी बढ़िया है आप लेकिन यह डिक्कर उस पे नहीं आएंगे कि हल्दी के आएल के डाग आसाने से आप वास कर सकते हैं कोई डिक्कर नहीं और एक ठीज कि यह डिस्वासर फ्री है यानि के आपके पस दीशवासर मसील हो तो आप उसमें आसानी से वास कर सकते हैं कोई डिक्कर नहीं है हंड्रेश परसंट सेफ है यह थी पूरी कहानी एक हचार रुपे के अंडर बरोसिल के प्रोड़क्त काफी अच्छा है काफी बढ़िया है आप ले सकते हो अगर लोग अगर वीडियो पसंट आती है लाइक करना सबसे इंपोर्टन बात गीवे की तो गीवे में कैसे पाटिसेट करता है बहुत ही आसान है पहले तो इस वीडियो का आपको लाइक करना होगा दूसरी बात कि हमारी चैनल को सब्क्राइब करना होगा और बेल आइकोन को प्रेस क करना होगा और एक प्यारा सा कॉमेंट देना होगा अगर इस वीडियो के एक हचाल लाइक होगे तो यह में गिवे कर दूँगा आप में सही किसी एक को लखी विलर को यह में गिफ कर दूँगा तो पार्टिसेट कीजिए पार्टिसेट करना बिल्कुली फ्री है कोई पैस झाल में